Hello friends, welcome to SafaltaMantra. दोस्तों, दीक्षा ऐप के अंतर्गत जो आपके निष्ठा मॉड्यूल प्रशिक्षण चल रहे हैं सभी शिक्षकों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसके लिए आपको पंद्रह दिन का समय दिया जाता है। तो दोस्तों, आज डेट है सोलह दिसंबर और आज से आपका एक नया मॉड्यूल प्रारंभ होने वाला है, मॉड्यूल नंबर थर्टीन। इसका नाम है विद्यालय नेतृत्व संकल्पना व अनुप्रयोग। इसके अंतर्गत जो महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर आने वाले हैं उनको देखेंगे और बिल्कुल सही जवाब उनके क्या हैं इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। इसके अलावा इसकी गतिविधि की वीडियो आपको आज शाम तक या फिर कल सुबह तक मिल जाएगी। लगभग पंद्रह गतिविधियाँ इस बार आपको करनी है जो कि ये क्वेश्चन आंसर के रूप में ही दी गई हैं, उनके आंसर भी आपको जल्द ही प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। पहले प्रश्नोत्तरी को देख लेते हैं, इससे संबंधित क्वेश्चंस को देख लेते हैं। इसकी लास्ट डेट है इकतीस दिसंबर। सभी लोग जल्दी से जल्दी सटीक क्वेश्चंस को समझते हुए उनके आंसर दीजिएगा और चैनल को अगर अभी नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। निष्ठा मॉड्यूल की बिल्कुल सटीक ट्रेनिंग के आंसर्स आपको यहाँ से देखने को मिलेंगे। टेलीग्राम पर आपको इनकी पीडीएफ फाइल भी उपलब्ध करानी प्रारंभ कर दी जाएंगी। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, देखिएगा क्या दिया गया है। विद्यालय स्टाफ के साथ दल अधिगम की प्रक्रिया का समेकन करने के लिए उचित अवसर क्या है? तो दोस्तों, दल अधिगम की प्रक्रिया किसके साथ करनी है? विद्यालय के स्टाफ के साथ, यानी कि जो आपके को मेंबर्स हैं उनके साथ करनी है। तो ये आप कब कर सकते हैं? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा दोस्तों स्टाफ मीटिंग, खेल के मैदान, कक्षा कक्ष, रसोई, इसके सही आंसर नहीं है। सी नंबर ऑप्शन पर आपको टिक मार देना है। क्वेश्चन नंबर सेकंड आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Akash mishra नाम से भी आप लोग हमसे जुड़ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, विद्यालय नेतृत्व का सीधा प्रभाव छात्र अधिगम पर पड़ता है, इसका क्या अर्थ है? विद्यालय का नेतृत्व जो है उसका असर छात्र के सीखने पर पड़ता है। तो यानी कि इसका अर्थ यहाँ पर जो सबसे सटीक आंसर है बी नंबर ऑप्शन है कि विद्यालय प्रमुख द्वारा कक्षा में शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सम्मिलित होना। तो विद्यालय का प्रमुख है जो हेड है, यानी कि जो प्रिंसिपल है, उनको भी शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया में सम्मिलित होना अति आवश्यक है, क्योंकि विद्यालय का जो नेतृत्व करता होगा, जो नेतृत्व कर रहा होगा, लीडरशिप जिसके अंतर्गत होगी, वो भी अधिगम पर को प्रभावित करता है। तो यहाँ पर आपका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। क्या दिया गया है? विद्यालय विकास योजना किसके लिए उपयोगी नहीं है? तो किसके लिए उपयोगी नहीं होती? विद्यालय की विकास योजना तैयार की जाती है, इसमें विद्यालय का विजन निर्मित करने में बिल्कुल सही, इसके लिए उपयोगी होती है। विद्यालय में संबंधित क्षेत्रों का आकलन करने के लिए विकास योजना होती है, बिल्कुल सही बात है। और तीसरा है विद्यालय में उपलब्ध संसाधनों का आकलन करने के लिए, तो इनके लिए तो उपयोगी होती है। और नहीं पूछा गया तो यहाँ पर आपका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। केवल प्रशासकीय उद्देश्यों के लिए उपयोगी नहीं होती विद्यालय की विकास योजना। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। इनमें से कौन सा विकल्प सक्रिय अधिगम नहीं है?
सक्रिय अधिगम को इनमें से कौन सा विकल्प नहीं दर्शाता है? नहीं पूछा गया, यहीं पर आप लोग गलती कर देते हैं, किसी भी प्रकार का पेपर हो ये गलती नहीं करनी है। सक्रिय अधिगम एक दूसरे से सीखने को प्रेरित करता है। अगला, सक्रिय अधिगम व्यक्तिगत सोच को प्रोत्साहित नहीं करता है। अगला, सक्रिय अधिगम विश्लेषणात्मक सोच पर जोर देता है। और अगला है, सक्रिय अधिगम में अध्यापक सुगम करता होता है। तो यहाँ पर पहला, तीसरा और चौथा बिल्कुल सही बातें दी गई हैं, ये सक्रिय अधिगम से जुड़ी हुई हैं। लेकिन बी नंबर ऑप्शन जो आपका दिया गया है कि सक्रिय अधिगम व्यक्तिगत सोच को प्रोत्साहित नहीं करता बल्कि प्रोत्साहित करता है, तो यहाँ पर आपका सी बी नंबर ऑप्शन जो दिया गया है यही वाला गलत हो जाएगा, इसको ही हम लोग अलग कर देंगे, इसी को आपको टिक करना है। अगला क्वेश्चन, विद्यालय में अधिगम संस्कृति विकसित करने की संकल्पना को इनमें से कौन सा विकल्प सुपरिभाषित कर सकता है? क्या दिया गया? अधिगम संस्कृति विकसित करने की जो संकल्पना है उसको कौन अच्छे से दर्शा रहा है? अधिगम प्रतिफल, विद्यालय विकास योजना, साझा दृष्टिकोण का निर्माण करना या फिर दल अधिगम। तो यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन, दल अधिगम। दल अधिगम का मतलब था कि ग्रुप टीचिंग, ग्रुप से जुड़े हुए बात की जा रही है यहाँ पर, तो डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा अधिगम संस्कृति विकसित करने को लेकर। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें, आगे से आपकी सभी ट्रेनिंग, सभी गतिविधियां जो भी होंगी सबसे पहले सबसे सटीक आंसर्स के साथ आपको मिलती रहेंगी। और साथ ही साथ टीचर्स से रिलेटेड जो भी आपके डाउट्स होंगे उनको लेकर एक अलग हम टेलीग्राम ग्रुप बना रहे हैं, दूसरा आपका एक चैनल भी स्टार्ट कर रहे हैं। एक हमारा चैनल है SafaltaMantra, जहाँ पर आपकी सुपर टेट, यूपी टेट की तैयारी भी चल रही है और इस समय आपको यहीं पर ये सभी गतिविधियाँ और क्वेश्चंस कराए जा रहे हैं। लेकिन दूसरा चैनल जल्द ही आपको मिलने वाला है, उसके लिए आप लोग हमसे जुड़े रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एक से दो दिन में उस चैनल को लॉन्च कर देंगे, उसमें आपको क्वेश्चंस आंसर्स मिलते रहेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। इनमें से कौन सा एकेडमिक नेतृत्व के मुख्य अवयव नहीं है? एकेडमिक नेतृत्व की बात हो रही है तो इसके मुख्य अवयव कौन से नहीं? सक्रिय अधिगम होगा इसका अवयव, शिक्षण शास्त्र वस्तु विषय वस्तु ज्ञान भी होना चाहिए और एकेडमिक पर्यवेक्षण, ये तीनों चीज़ें आपकी एकेडमिक से जुड़ी हुई होती हैं, शिक्षा से जुड़ी हुई होती हैं। चौथा नंबर ऑप्शन है प्रशासनिक नियमों और विनियमों का की समझ, ये आपकी एकेडमिक से जुड़ी नहीं होती बल्कि जो अन्य ऑफिशियल वर्क होते हैं उनसे रिलेटेड होती हैं। तो यहाँ पर डी नंबर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। शिक्षण शास्त्र विषय वस्तु ज्ञान की संकल्पना में निम्न में से कौन सा बिंदु सहायक नहीं है? तो शिक्षण शास्त्र की जो विषय वस्तु के ज्ञान की संकल्पना है उनमें आपका कौन सा बिंदु सहायक नहीं है, ये आपको चूज करना है। तो विषय वस्तु ज्ञान सहायक है, ये भी आपका जो पढ़ाई से रिलेटेड एकेडमिक की बात हो रही है तो एकेडमिक में विषय वस्तु होती है आपकी, शिक्षण शास्त्र संबंधी समझ भी होती है, पेडागॉजी होती है और अगला छात्रों की अधिगम संबंधी आवश्यकताएं भी होती हैं। लेकिन क्वेश्चन में नहीं पूछा गया तो आपका डी नंबर ऑप्शन विद्यालय के भौतिक संसाधन जो आपके आते हैं वो विद्यालय की शिक्षण शास्त्र विषय वस्तु के अंतर्गत नहीं आते हैं, आपको डी नंबर ऑप्शन पर टिक मार देना है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। सभी दो, दो दोस्तों जितने भी लोग जुड़े हुए हैं जरूर चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा जो भी आपके क्वेश्चंस हों, गतिविधियों के आंसर्स आपको कल दोपहर में प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, सभी लोग जुड़े रहिएगा। अगला क्वेश्चन है, स्वयं को विद्यालय अध्यापक नेतृत्वकर्ता के रूप में विकसित करने हेतु तो तीन मुख्य अवयव कौन-कौन से हैं? स्वयं को जब टीचर स्वयं को किसके लिए नेतृत्वकर्ता के रूप में विकसित करेगा तो उसको किस चीज़ का ज्ञान होना अति आवश्यक है? एक तो आपके अंदर लीडरशिप होनी चाहिए, यानी कि स्किल होनी चाहिए। दूसरा आपके अंदर नॉलेज होना चाहिए। तीसरा उस नॉलेज को डेवलप करने के लिए अभिवृत्ति होनी चाहिए, यानी कि इच्छा, मनोशक्ति होनी चाहिए। यानी कि यहाँ पर आपका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसमें तीनों पॉइंट जो दिए गए हैं बिल्कुल सही दिए गए। नकारात्मक सोच यहाँ पर गलत दिया गया है, इसके बाद अनमन्य होना ये यहाँ पर गलत दिया गया और संप्रेषण वगैरह यहाँ पर दिया गया, लेकिन अभिवृत्ति कौशल जो सबसे सही आंसर आपका माना जाएगा वो बी नंबर ऑप्शन आपका हो जाएगा। नेतृत्वकर्ता के रूप में स्किल डेवलप होना बहुत ही जरूरी है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर, अंतिम क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ रहे हैं, जरूर सभी लोग जुड़े रहिएगा। क्या है, विद्यालय प्रमुख के तौर पर विद्यालय नेतृत्वकर्ता की क्या भूमिका होनी चाहिए? तो विद्यालय प्रमुख यानी कि आप हेड हैं, आप प्रिंसिपल हैं विद्यालय के, और आप अगर नेतृत्वकर्ता की भूमिका में होते हैं तो आपके अंदर कौन सा गुण होना चाहिए? तो दोस्तों देखिए, लीडर बाय पोजीशन, पोजीशन के आधार पर आप लीडर हैं, लेकिन आपको भूमिका जब निर्माण निर्मित करनी यानी कि आपको उस नेतृत्वकर्ता की भूमिका में आना है तो आपको लीडर बाय एक्शन भी होना चाहिए। यानी कि लीडर बाय पोजीशन का मतलब आप पोजीशन के आधार पर तो लीडर हैं, लेकिन लीडर बाय एक्शन होंगे तभी आप इसकी भूमिका में आ पाएंगे। लीडर बाय एक्शन का यहाँ पर मतलब है कि आप लीडर के अनुसार आप नेतृत्वकर्ता के रूप में कार्य भी करें, जो गलतियाँ हैं उनको बता पाएँ और स्वयं को दूसरों के प्रति समझा पाएँ कि हाँ हम लीडर बन सकते हैं आपके, ये उनके अंदर भाव आना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, प्रभावशाली नेतृत्वकर्ता बनने के लिए स्वयं के कौन-कौन से दो महत्वपूर्ण गुण आवश्यक हैं? तो इनमें से कौन-कौन से गुण होने चाहिए नेतृत्वकर्ता बनने के लिए? हमने आपको जीवन कौशल की क्लास में इसके बारे में पहले भी बताया है। सुपर टेट की क्लासेस लगातार आपकी चल रही हैं, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और अभी जो हमारा टेलीग्राम ग्रुप बना है उसमें भी जुड़ते रहिएगा। आपकी हंड्रेड परसेंट सटीक तैयारी पहले कराई गई थी, आगे भी कराई जाएगी। तो इसका आपका सी नंबर ऑप्शन है, पहलकर्ता एवं सकारात्मक दृष्टिकोण, ये दो महत्व बहुत ही आवश्यक हैं यदि आप लीडरशिप डेवलप कर रहे हैं, यदि आप लीडर बनना चाहते हैं तो ये दोनों चीज़ें, यानी कि आप पहल करने वाले हो, आप लीडरशिप का मेन जो होता है आप पहल कर सकते हैं। दूसरा पॉजिटिव थिंकिंग होना बहुत ही आवश्यक है। आपके सभी टेन क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं और ये आपका जो मॉड्यूल थर्टीन है ये आपका सोलह से लेकर के इकतीस तक करना था। उम्मीद करते हैं आप लोगों ने कर लिया होगा। जिन लोगों ने गतिविधियां नहीं कर पाई हैं वो लोग जुड़े रहिएगा, कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। कल आपको पंद्रह गतिविधियां हैं उनके आंसर्स भी दे दिए जाएंगे। अगली जो हमारी मॉड्यूल है, अगला 14 नंबर मॉड्यूल है, ये आपका स्टार्ट होगा 18 दिसंबर से। तुरंत आपको 18 दिसंबर की दोपहर में ही इसके सटीक आंसर प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। तो इसके लिए आज ही चैनल से जुड़ जाइएगा और उम्मीद करेंगे तब तक हमारा नया चैनल बन जाए, उसमें आप लोग जुड़ जाएं। उस चैनल पर ही आपको इसकी अगली वीडियो मिलेगी, ये वीडियोस भी वहां पर अपलोड कर दिए जाएंगे। तब तक के लिए जुड़े रहिए। Thank you दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए और अपनी इसी प्रकार से तैयारी करते रहिए।